नमस्कार, मैं हूँ सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. मौसम अपडेट, उत्तर भारत में फिर तेजी पकड़ेगा मानसून, आज से Haryana सहित इन राज्यों में बारिश की संभावना। देश के मैदानी राज्यों, विशेषकर Haryana व एनसीआर दिल्ली में सुस्त मानसून फिर सक्रिय होने की संभावनाएं बन रही हैं। संपूर्ण इलाके में मौसम एक बार फिर से मौसम करवट लेने वाला है, जिसकी वजह से मौसम प्रणाली उत्तर भारत के मैदानी राज्यों में राजस्थान, पंजाब, Haryana व एनसीआर दिल्ली पर मानसून एक बार फिर से मेहरबान होने जा रहा है। राजस्थान, Haryana, एनसीआर दिल्ली, पंजाब, उत्तर प्रदेश में जुलाई की शुरुआत में हुई बारिश के बाद से संपूर्ण इलाके में मौजूद प्रचुर मात्रा में नमी की वजह से मौसम बहुत ज्यादा उमस भरा और गर्म बना हुआ है। आमजन और किसान केवल 1 से 3 जुलाई की बारिश के बाद से बारिश के इंतजार में है, जिसकी भरपाई 6 से 8 जुलाई के बीच होनी थी, मगर मौसमी चक्र में हुए बदलाव के कारण बारिश सिर्फ सीमित क्षेत्रों में ही रहकर हट गई। परंतु जल्दी Haryana, एनसीआर दिल्ली में मौसम करवट लेने वाला है, जिसकी वजह से उत्तर भारत के मैदानी राज्यों राजस्थान, पंजाब, Haryana व एनसीआर दिल्ली में बरसात होने की संभावना बन रही है। यहाँ 9 से 11 जुलाई के बीच हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। 9 जुलाई को दोपहर बाद हल्की बारिश और बूंदाबांदी से शुरू होने, जबकि 10 जुलाई को बारिश का फैलाव Haryana व एनसीआर दिल्ली पर ज्यादा रहने की संभावना है। खट्टर सरकार पड़ी नरम, हड़ताल में बर्खास्त हुई आंगनवाड़ी सहायिकाएं किए जाएंगे बहाल। महिला एवं बाल विकास विभाग ने बीते समय से हड़ताल पर जाने और विभागीय योजनाओं में बाधा उत्पन्न होने के बाद बर्खास्त हुई आंगनवाड़ी सहायिकाओं पर नरम रुख अपनाते हुए बहाली प्रक्रिया आरंभ कर दी है। विभाग द्वारा 16 जिलों में दो सौ उनचास आंगनवाड़ी सहायिकाओं को बहाल कर दिया गया है और अन्य सहायिकाओं की बहाली प्रक्रिया शुरू कर दी है। नवंबर 2021 में अपनी मांगों को लेकर महिला एवं बाल विकास विभाग की आंगनवाड़ी कार्यकर्ता एवं आंगनवाड़ी सहायिकाएं हड़ताल पर चली गई थी, जिसके बाद पहले चरण में अब 16 जिलों में दो सौ उनचास आंगनवाड़ी सहायिकाओं को बहाल कर दिया गया है। Haryana के दो जिले एनसीआरसी के बाहर, सीएम मनोहर लाल खट्टर ने दी इस जिले को बड़ी सौगात। Haryana के सीएम मनोहर लाल खट्टर ने बताया कि दादरी व भिवानी जिलों को एनसीआर से बाहर कर दिया गया है। दादरी में प्रगति रैली को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री ने जिले में छोटी व बड़ी करीब 600 परियोजना के लिए 645 करोड़ की घोषणा की है। उन्होंने कहा कि यह धनराशि खर्च होने के बाद दादरी जिले में तमाम मूलभूत सुविधाएं व समस्याएं दूर हो जाएंगी। मुख्यमंत्री ने तकरीबन 745 करोड़ रुपए से इन मांगों को अमलीजामा पहनाने के लिए तुरंत मंजूरी देने की घोषणा कर डाली है। इनमें मुख्य रूप से दादरी का रिंग रोड बाईपास, इमलोटा में बस स्टैंड, बाढड़ा में चालक प्रशिक्षण, दादरी से खैरडी रोड का निर्माण, जोजो खात्मा सतनाली रोड, दादरी शहर सीवरेज का सुधार इत्यादि शामिल है। इससे पूर्व मुख्यमंत्री ने चरखी दादरी जिला में 350 करोड़ रुपए की लागत की 17 विभिन्न विकास परियोजनाओं का लोकार्पण एवं शिलान्यास किया। सीएम के साथ भाजपा प्रदेश अध्यक्ष ओम प्रकाश धनखड़, बिजली मंत्री रणजीत चौटाला, सांसद धर्मवीर सिंह, बबीता फोगाट, सुखविंदर मांडी और विधायक सोमवीर सांगवान सहित कई अन्य नेता मौजूद रहे। बता दें कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल का चरखी दादरी आगमन साढ़े तीन साल बाद हुआ है।
श्री कृष्णा आयुष विश्वविद्यालय अपडेट योगा वेलनेस कोर्स के लिए अब 15 जुलाई तक कर सकते हैं आवेदन। श्री कृष्णा आयुर्वेदिक कॉलेज के प्राचार्य डॉक्टर देवेंद्र खुराना ने कहा कि योगा वेलनेस कोर्स में दाखिले से चूक गए अभ्यर्थियों को श्री कृष्णा आयुष विश्वविद्यालय ने एक और सुनहरा मौका दिया है। अब छात्र 15 जुलाई दोपहर दो बजे तक प्रार्थना पत्र के साथ आवेदन कर सकते हैं। योगा वेलनेस एक महीने का शॉर्ट टर्म कोर्स है। कोई भी दसवीं पास व्यक्ति जिसकी आयु अठारह से पचपन साल के बीच है, वह बारह सौ पचास रूपए फ़ीस जमा कराकर दाखिला ले सकता है। दाखिला पहले आओ पहले पाओ के आधार पर होगा। इस एक महीने के वेलनेस कोर्स में 20 सीटें रखी गई हैं, जिसमें अभी तक पाँच विद्यार्थियों ने दाखिला लिया है। कोर्स पूर्ण होने पर आयुष विश्वविद्यालय द्वारा अभ्यर्थियों को प्रमाण पत्र दिया जाएगा। दरअसल इस कोर्स का मकसद स्वस्थ व्यक्ति के स्वास्थ्य की देखभाल है। कोर्स के दौरान अभ्यर्थियों को योगासन की बारीकियों से अवगत कराया जाएगा, ताकि वे यहाँ से योग की क्रियाओं का ज्ञान प्राप्त कर समाज के अन्य नागरिकों को भी जागरूक कर सके। Haryana का यह सरकारी स्कूल निजी विद्यालयों को दे रहा है मात, एडमिशन की लगी रहती है होड़, सीएम खट्टर भी हुए फ़ैन। Haryana के पंचकुला शहर में सेक्टर 12 स्थित राजकीय समेकित मॉडल सीनियर सेकेंडरी स्कूल पूरे प्रदेश में रोल मॉडल बनकर उभरा है। हर विद्यार्थी की इच्छा है कि वह इस स्कूल से पढ़ाई करे। यह स्कूल निजी स्कूलों को भी मात दे रहा है। वर्तमान में स्कूल में लगभग चौबीस विद्यार्थी शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं। इस स्कूल में दाखिला लेने के लिए सब में होड़ सी लगी रहती है। दाखिले ड्राफ्ट लोट्स के माध्यम से करवाए जाते हैं। इस स्कूल के विद्यार्थी पढ़ाई के साथ साथ खेलों में भी राष्ट्रीय स्तर तक खेल रहे हैं। सरकार की सुपर हंड्रेड योजना का भी विद्यार्थी लाभ उठा रहे हैं। जेडब्ल्यू नीट व राष्ट्रीय रक्षा अकादमी की तैयारियों के लिए यह योजना काफ़ी सफल है। इन परीक्षार्थियों की कोचिंग के लिए यहाँ चार से पाँच लाख रुपए लग जाते हैं। वहाँ सुपर हंड्रेड में हॉस्टल के साथ निःशुल्क यानी फ्री कोचिंग दी जाती है। इस बार भी इस स्कूल के आठ विद्यार्थी प्री क्वालिफाई कर चुके हैं। आज ये स्कूल Haryana के किसी भी बड़े से बड़े नामी स्कूल से कम नहीं है। राजकीय आईटीआई में 11 जुलाई को रोज़गार मेला, आएँगी कई कंपनियाँ। भिवानी के उपायुक्त आर एस ढिल्लो के मार्गदर्शन में राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान भिवानी में 11 जुलाई को प्रातः 9 बजे प्रधानमंत्री शिक्षुता मेला का आयोजन किया जाएगा। इस मेले में आईटीआई उत्तीर्ण युवाओं के रोज़गार के लिए विभिन्न औद्योगिक इकाइयाँ भाग लेंगी। भारत सरकार के निर्देशानुसार यह रोज़गार मेला ग्यारह जुलाई को भिवानी के साथ साथ पूरे देश में लगाया जा रहा है। मेले में Haryana राज्य में स्थित औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों से किसी भी व्यवसाय से प्रशिक्षण प्राप्त कर चुके अठारह से लेकर अट्ठाईस वर्ष तक के आईटीआई पास छात्र हिस्सा ले सकते हैं। आईटीआई पास छात्रों से अधिक से अधिक संख्या में रोज़गार मेले में हिस्सा लेकर इसका लाभ उठाने की अपील की गई है। सिविल हॉस्पिटल यमुनानगर में आई भर्ती, दसवीं पास उम्मीदवारों के लिए सुनहरा मौका। यमुनानगर के सरकारी अस्पताल द्वारा ब्रीडिंग चेकर के पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगे गए हैं। आपको बता दें कि यह भर्तियाँ कॉन्ट्रैक्ट आधार पर की जाएँगी। जो भी उम्मीदवार इन पदों पर आवेदन भेजने के इच्छुक हैं, वह ऑफलाइन माध्यम से अपने आवेदन भेज सकते हैं। उम्मीदवार स्वयं जाकर या फिर भारतीय डाक के माध्यम से अपने आवेदन भेज सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि ग्यारह जुलाई दो हज़ार बाईस तय की गई है। इन पदों पर आवेदन भेजने वाले उम्मीदवार दसवीं पास होने चाहिए। किसी भी वर्ग के उम्मीदवारों को कोई भी आवेदन शुल्क नहीं देना होगा। न्यूनतम आयु 18 वर्ष तय की गई है। उम्मीदवारों का चयन इंटरव्यू और दस्तावेज़ सत्यापन के आधार पर किया जाएगा।
Haryana के इस शहर को मिलेगी सौगात 20 एकड़ में बनेगी नई सब्जी मंडी। Haryana के कैथल शहर में जींद रोड पर 20 एकड़ में जल्द ही नई सब्जी मंडी बनाई जाएगी। शुक्रवार को विधायक लीलाराम ने बनने वाली नई सब्जी मंडी का अधिकारियों के साथ दौरा किया। उन्होंने कहा कि शहर में नई सब्जी मंडी की बहुत सख्त जरूरत है। मौजूदा सब्जी मंडी में भीड़ है तथा वहाँ पर किसानों व आम नागरिकों को बड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। पुरानी सब्जी मंडी में वाहन पार्किंग के लिए भी समस्या है। किसान क्रेडिट कार्ड धारकों के लिए खुशखबरी, बैंकों से मिलने वाला है बड़ा फायदा। ग्रामीण पृष्ठभूमि से ताल्लुक रखने वाले भारत के लोगों के लिए बड़ी खुशखबरी है। बता दें कि केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने पब्लिक सेक्टर के बैंकों के मुख्य कार्यपालक अधिकारियों के साथ एक बैठक की है, जिसमें चर्चा हुई कि किसान क्रेडिट कार्ड यानी केसीसी धारकों की आमदनी बढ़ाने के लिए हर संभव प्रयास किए जाएं। वित्त मंत्री ने पब्लिक सेक्टर के बैंकों से ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों की आमदनी बढ़ाने के लिए किसान क्रेडिट कार्ड यानी केसीसी धारकों को आसानी से कर्ज देने की बात कही है। Haryana में ड्रैगन फ्रूट की खेती करने पर किसानों को मिलेगा विशेष अनुदान, सरकार ने लागू की ये योजना। प्रधानमंत्री मोदी के विजन को अमली जामा पहनाते हुए Haryana के मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल खट्टर के नेतृत्व में Haryana सरकार ने प्रदेश में ड्रैगन फ्रूट की खेती को बढ़ावा देने के लिए विशेष अनुदान योजना लागू की है। इस विजन को सबसे पहले Haryana ने लागू करने की पहल की है। Haryana ड्रैगन फ्रूट के लिए एक विशेष योजना शुरू करने वाला पहला राज्य बन गया है। हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में आयोजित हुए मुख्य सचिवों के तीन दिवसीय राष्ट्रीय सम्मेलन में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने ड्रैगन फ्रूट की खेती पर अपने विचार रखे। ड्रैगन फ्रूट की बाजार में मांग व इससे होने वाली आमदनी को देखते हुए इसकी खेती में मुनाफा होगा। बागों की स्थापना से पानी की बचत होगी व किसानों की आय में इजाफा होगा। इसी तर्ज पर Haryana में ड्रैगन फ्रूट के बाग के लिए एक लाख बीस हजार रूपए प्रति एकड़ अनुदान का प्रावधान किया गया है, जिसमें पौधारोपण के लिए पचास हजार रूपए एवं ट्रेसलिंग सिस्टम के लिए सत्तर हजार रूपए प्रति एकड़ है। किसान बागवानी विभाग की website hortinet dot G O V dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। Haryana में पार्ट टाइम नौकरी करने वाले कर्मचारियों को मिल सकती है पेंशन, सरकार करेगी विचार। Haryana में पार्ट टाइम जॉब पर कार्यरत कर्मचारियों को बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। ऐसे कर्मचारियों को पेंशन मिलने की उम्मीद जगी है। पंजाब एंड Haryana हाईकोर्ट ने इस संबंध में Haryana की मनोहर सरकार को दिशा निर्देश जारी किए हैं। हाईकोर्ट ने वीरवार को मनोहर सरकार को कहा कि वह तीस वर्ष तक नौकरी करने वाले पार्ट टाइम कर्मचारियों को पेंशन देने पर विचार करे। यदि हाईकोर्ट के आदेश पर कोई विभाग इस दिशा में आगे बढ़ता है तो पार्ट टाइम नौकरी कर रहे हजारों कर्मचारियों को इस फैसले से बड़ी राहत मिल सकती है। नितिन गडकरी का चौंकाने वाला बयान, पांच साल में देश में बैन हो जाएगा पेट्रोल। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने पेट्रोल को लेकर एक ऐसा चौंकाने वाला बयान दिया है जो सबको हैरत में डाल रहा है। उन्होंने एक दीक्षांत समारोह में कहा कि अगले पांच सालों में देश में पेट्रोल बैन हो जाएगा। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी का पेट्रोल पर दिया गया बयान लोगों को चौंका रहा है। उन्होंने कहा कि देश में अगले पांच साल में पेट्रोल भारत में बैन हो जाएगा। उनके इस बयान के बाद लोग आपस में यही बातें कर रहे हैं कि आखिर गाड़ी कैसे चलेगी। उनके इस बयान को वाहनों से बढ़ते प्रदूषण और इलेक्ट्रिक वाहनों के फ्यूचर से जोड़कर देखा जा रहा है। दरअसल सरकार लगातार इलेक्ट्रिक वाहनों को प्रमोट कर रही है। केंद्रीय मंत्री ने पेट्रोल के विकल्पों के बारे में बात करते हुए कहा कि विदर्भ में बने बायो एथेनॉल का इस्तेमाल वाहनों में किया जा रहा है।
उन्होंने यह भी बताया कि ग्रीन हाइड्रोजन को कुएं के पानी से तैयार किया जा सकता है, जिसकी कीमत सत्तर रुपए प्रति किलो तक हो सकती है। उन्होंने किसानों पर फोकस करते हुए कहा कि गेहूं, चावल, मक्का को खेत में पैदा करने से भविष्य नहीं बदला जा सकता, इसलिए किसानों को अन्नदाता बनने की बजाय ऊर्जादाता बनने की जरूरत है। वह दिन अब दूर नहीं जब दोपहिया और चार पहिया वाहन ग्रीन हाइड्रोजन, एथेनॉल और सीएनजी से चलेंगे। सावन कांवड़ यात्रा 2022 डेट, यूपी Haryana बॉर्डर पर कांवड़ यात्रा को लेकर अलर्ट, ये रहेगा कांवड़ियों का रूट। श्रावण माह में 12 जुलाई से कांवड़ यात्रा शुरू हो जाएगी। इसको लेकर पुलिस प्रशासन भी अलर्ट हो गया है। वीरवार को उत्तर प्रदेश Haryana बॉर्डर के पुलिस थानों व चौकियों की इंटर स्टेट बैठक हुई, जिसमें रूटों को लेकर चर्चा की गई। कलानौर बॉर्डर से हैवी वाहनों की एंट्री बंद रहेगी। इन वाहनों को हथनीकुंड बॉर्डर से एंट्री दी जाएगी। सहारनपुर प्रशासन भी हैवी वाहनों को बॉर्डर पर ही रोक देगा। इसके साथ ही कांवड़ यात्रा के दौरान लक्कड़ मंडी को भी बंद किया जाएगा। कलानौर से रेलवे पुल के पास सहारनपुर पंचकुला हाईवे पर औरंगाबाद पुल और शादीपुर जठलाना का रूट कांवड़ियों के लिए रहेगा। इन रूटों पर पुलिस की ओर से विशेष इंतजाम किए जाएंगे, जिससे किसी भी कांवड़ यात्रा को कोई दिक्कत न हो। अगले सप्ताह लक्कड़ मंडी को भी बंद कर दिया जाएगा। अमरनाथ में बादल फटा, तीन महिलाओं समेत पंद्रह की मौत, पच्चीस टेंट बहे, पैंतालीस श्रद्धालु फंसे। एयरफोर्स राहत बचाव में जुटा। अमरनाथ गुफा के पास बादल फटने से पंद्रह लोगों की मौत हो गई है। घटना शुक्रवार शाम पाँच बजकर तीस मिनट पर हुई। जिस समय बादल फटा उस समय गुफा के पास दस से पंद्रह हजार श्रद्धालु मौजूद थे। इस घटना में मरने वालों में तीन महिलाएं भी शामिल हैं। पैंतीस से चालीस श्रद्धालुओं के अब भी फंसे होने की खबर है। गुफा के पास फंसे यात्रियों को पंचतरणी ले जाया गया है। एयरफोर्स भी राहत और बचाव कार्य में जुटा हुआ है। बादल फटने की घटना पवित्र गुफा के एक से दो किलोमीटर के दायरे में हुई। पहाड़ों से तेज बहाव के साथ आए पानी से श्रद्धालुओं के लिए लगाए गए करीब 25 टेंट और दो से तीन लंगर बह गए। बारिश से पूरे इलाके में तेजी से पानी भर गया और कई लोग इसकी चपेट में आ गए हैं। कई श्रद्धालु लापता बताए जा रहे हैं और उनके तेज बहाव में बहने की आशंका है। हादसे के बाद पीएम नरेंद्र मोदी ने जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा से बात की है। उन्होंने हादसे पर दुख जताया और पीड़ित लोगों तक हर मुमकिन मदद पहुंचाने की बात कही। एमपी महाराष्ट्र में बारिश का हाई अलर्ट। राजस्थान, गुजरात, छत्तीसगढ़ में तेजी से आए मानसून। दिल्ली, पंजाब में उमस भरी गर्मी। देश के कई राज्यों में भारी बारिश के हालात बने हुए हैं तो कहीं अभी भी उमस भरी गर्मी पड़ रही है। मध्य प्रदेश, गुजरात, कर्नाटक, केरल, महाराष्ट्र में मौसम विभाग ने भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। वहीं दिल्ली, पंजाब और बिहार में बारिश की रफ्तार धीमी पड़ गई है। कई राज्यों में नदियां उफान पर हैं, जिससे कई हादसे हो रहे हैं। वहीं असम में बाढ़ से हालात में सुधार है। राजस्थान के दक्षिणी हिस्से में गुरुवार रात तेज बारिश हुई है। झालावाड़, जालोर के कई हिस्सों में चार इंच तक पानी गिरा है। इसके अलावा अजमेर, बारां, भीलवाड़ा, जोधपुर जिलों में भी कई जगह अच्छी बारिश हुई है, लेकिन राजधानी जयपुर अभी भी उमस और गर्मी से परेशान है। मौसम विभाग के अनुसार दक्षिण पश्चिमी राजस्थान के हिस्सों में अगले दो से तीन दिन तेज बारिश होने का अनुमान जताया गया है। साथ ही बारां, झालावाड़, कोटा, चूरू और हनुमानगढ़ जिले में अगले चौबीस से अड़तालीस घंटे के बीच भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। वहीं गर्मी झेल रहे जयपुर में तीन दिन बाद बारिश होने की उम्मीद है। मध्य प्रदेश में लगातार बारिश जारी है।
मौसम विभाग ने अगले दस दिन तक बारिश का हैवी अलर्ट जारी किया है। वहीं बिहार में दक्षिण पश्चिमी मानसून की रफ्तार धीमी पड़ गई है। असम में बाढ़ की स्थिति में गुरुवार को और सुधार हुआ है। छत्तीसगढ़ में मानसून ने पूरी तरह से दस्तक दे दी है। कर्नाटक में भारी बारिश के चलते मौसम विभाग के तटीय कर्नाटक के जिलों के लिए रेड अलर्ट जारी कर दिया है। वहीं केरल के उत्तरी जिलों में भारी बारिश जारी है। पंजाब में उमस भरी गर्मी से राहत मिल सकती है। शनिवार और रविवार को तेज बारिश हो सकती है। दिल्ली में शनिवार को मध्यम बारिश हो सकती है। वहीं मुंबई में भारी बारिश जारी है। पिछले चार दिनों से यहाँ लगातार बारिश हो रही है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए CWB Hindi News. नमस्कार।